आज हम बनाएँगे मटर की पकौड़ी। उसके लिए हमने दो कप मटर ले लिया है। अब इसे हम क्रश कर लेंगे। इस तरह सारे मटर क्रश कर लें। अब इसमें एक टेबलस्पून अदरक हरी मिर्च क्रश की हुई डालेंगे। हाफ़ टी स्पून अजवाइन, हाफ़ टी स्पून काला जीरा, मंगरेला, एक पिंच सोडा, दो टेबलस्पून बेसन और दो टेबलस्पून चावल का आटा, नमक स्वादानुसार, हाफ़ टी स्पून काला नमक डालकर इसे मिलाएँगे और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसमें एक टेबलस्पून चावल का आटा और एक टेबलस्पून बेसन और डालेंगे और थोड़ा सा बिल्कुल पानी डालेंगे। इसमें हमें तीन टेबलस्पून बेसन और तीन टेबलस्पून चावल का आटा लगा है। इसे पकौड़ी के घोल की तरह तैयार कर लेंगे। ये कुछ इस तरह का हुआ है। पकौड़ी फ्राई करेंगे। उसके लिए तेल गर्म होने के लिए गैस पे रख दिया है। अब इसमें हम छोटी छोटी करके पकौड़ी डालेंगे। फ्लेम को मीडियम में करके इसे फ्राई करें। ये फ्राई हो चुके हैं, अब इसे हम निकाल लेंगे। मटर की पकौड़ी तैयार है। इसे गर्म गर्म चाय के साथ सर्व करें। ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है।